जहीं दोस्तों मैं आसुगोर आप सभी का अपनी इस किलास में स्वागत करता हूँ SSC GD के लिए एक किलास चल दी है आज एक चोथा प्रेक्टिस सेट है इसे पहले तीन किलास हो चुगी है आप जाकर अगर आपने अब तक नहीं देखी जाकर उनकिलास को देखे एकार बहुत अच्ली किलास है बहुत ऐँचछे से आपंकी समझ में आएगा क्या कर रहे हैं बहुत प्रेक्टिस कर रहे हैं जीनी के लिए तो आज का पहला सवाल है प्रेक्टिस सेट का आपकी स्क्रीन पर है सब्सक्राइब में हुई हानी, विक्रemor bandits 1 , 5 के बराबर है तो हानी पृटतीसकत लगबा कितना हुगा सवाल क्या है आपने पढ़ लिया और wen का मतलब क्या है मतलब है है कि यदी किसी लेंदेन उपी हुई हानी, प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् तो पूछ रहा है तो हानी परतीसत कितना होगा लगवग में बताना है देखो 6 CP है 1 ही हानी हुई तो हानी परतीसत कैसे निकालेंगे बतारत का कैलिकुलेशन सीवी क्यों होगी एक हानी एक ही बते में CP कितना है 6 है गुणा में क्या करतेंगे 100 और यह होता है 16 से ही अच्छ दो उपसन है 16 तो काटके देख लो भई 6 ही कम 6 बचिका चार 6.34 बचिका फिर चार 6.34 और 6 6 से चलता चलता जाएगा तो क्या लिख केंगे साए 15 पॉइंट सोई 16.67 क्या आगे बई 16.67 बेर आसान सवाल था ठीक है तो बहुती आसान सवाल था पहला सवाल अब देखो दूसरा सवाल क्या है दूसरा सवाल देखो क्या है पढ़ो एक बार इसको क्या लिखता है बई चालिस और बीस परतीसरत की दो कर्मागत चूट, डैस की एकल चूट के सम्दूलिया, ये पूछ रहा है कि ये किसके एक्वेलेंट है, दो कंजूगेटिव अगर इसको डिसकाउंट दे जिए, एक चालिस परसेंट का एक बीस परसेंट का, तो वही जो तरीका बता रखा है, तो और ये वही बता है, निकाल दो, चालिस परसेंट का मतलब क्या लिख सकते है, वही, बीस से कालधो, बीस बटा इसरेंट को क्या लिख दोगे बई, 20 परसेंट के कि इस बटा तो गत्ना हो जाएगा, एक बटा 5, तो इसने दो चूट दी, एक बार का क्या आगर हो है, प आपर बना गरोगे थी पांच कर दिया 25 है चार दिया अगर मैं इसे क्या बनाना चाहूब गई 100 डारेक्ट उप तरह दाएगा तो 100 बनाने के लिए इदर 4 से गुना करतू इदर भी 4 से करने पड़ेगी ठीक है दोना तरफ 4 से कर दिगुना तो क्या आएगा वए 100 और इदर क कितने की मिलगी 52 फर्तिस अब कि यह है इसका बिल्कुल सही जवाब यह जो प्रैक्टिस सेट है चोपता जो मैं कता रहा हूं ठीक है मेरे हिसाब से SSC GD के लिए बिल्कुल बेस्ट है ऐसा ही लेवाल एक्जाम का होना चाहिए इस बार है अगला क्या है यह वही जोड़ गटा वाला यह खुद करोगे वही कैल्कुल यह सने बोर्ड मांस का नियम समको बता हूं मैं यह बोर्ड मांस मतला पहले ब्रैकिट सोल करोगे फिर अगर कहीं ओफ आ रहा है ओफ ठीक है वह सोल करके फिर डिवाइड फिर मल्टिपिकेशन तो फिर एडिशन और फिर सब्ट्रेक्शन ठीक है यह बैदाड होता है करने का सोल करोगे फिर फिर कोफ अगर कहीं है खुद से कर लोगे समाल सवाल है चोलता क्या है रेनु का वेय उसकी बचत से 120 परतीसत अधिक है यदि उसकी आय और वेय में करम से 25 परतीसत और 30 परती होगी समझ माहा..समा क्या कहा रहा है..कि देनु का वेय, उसका खर्च यानि buyers परती यह इनिशर दीक हो है.. gobierno's से 200 अधिक है और थो 220 आई वेय रही आन वाहाज समझ वेय। ऑवेय खर्च उसकी बचत परतीस और बचत से यह 220 होगा.. ठीक। अब अगर इतने आदे में कोई खर्च कर रहा है और इतने बचा रहा है तो उसने कमाएं कितने होगे कमाएं होगे उसने इन दोनों को जोड़ दोगे 320 अभी तो खर्च कर पारा और बचा पारा आगे क्या आप यदि उसकी आए और वे में करम से 25 परसेंट और 30 परसेंट की व्रद्धी होगी आए में कितने की होगी 25 परसेंट की कितने परसेंट की व्रद्धी कर दो कितने परसेंट की 25 परसेंट की व्रद्धी कर दो तो 320 का 25 परसेंट निकान देगा 320 का 25% कितना जाएगा देखो 25 की बुना कर दो इसमें और 2-0 अटा जो लाशन से 25 दो नहीं 50 0 आगी एक पहले से तो 2-80 अगर 25 तियर 75 पिछटर में 5 जोड़ गए 80 कितना आगया 80 कि अब एको क्या गया कि वैय में किरम से 30 की वरती वैय कितनी हो जाए 30 की यह क्याथा वह इसा हिए इसमें 30 की वरत्वी कर दो इसका 30% निकाल देगे तो 22 की है 66 दो जिरो से दो जिरो अटिकी ठीक है तो भाई expenditure तो अब उसका हो गया 66 की वरद्धी होगी तो expenditure कितना हो गया 6 अब अगर आदमी 400 कमारता 206 उसने खर्च कर दिया तो बचाया कितना होगा भाई इस में से यह गटा देगे बचत पता लग जाएगी इस में से यह गटा दो बचत पता लग देगी तो उसने बचाया कितना है बाई 400 में से 200 ich si जाएगे कि यहाँ पर 60 चोद इंदक तो पहले ए अदमी सौ रूपे बचा था अब 114 बचा था 100-114 हो गया कितना अब इपरसेंट बढिका परतीस की एक ऐसे सवाल रड़ना है यहिस कमीं नटे सवाल देखो अगरा एक मैं देख लूँ सवाप दिखाई देरा कि नहीं सब कुछ आप बिलूगुल बढ़िया दिखाई देरा कोई दिखाई नहीं सवाल देखो कुछ वाँ आज सवाल पहले ही लगा लिए इस स्पीड से सवाल हो देंगे दो संख्याओं के लवुत्तम समापर्तिय और मैत्तम समापर्तिय करम से कितने हैं यह हुरी है SCF और LCM देखाई यदी वे संख्याई 324 और XO एक संख्या देखाई दूसरी पूछरा हमारे से सब को पता है यह बहुत आसान है LCM गुना SCF प्रावर पहली संख्या फर्ष्ट नंबर गुना दूसरी संख्या से किट नंबर ठीक है और LCM कितना है इसका 35 चोशट्ट SCF कितना है 81 और पहली संख्या देथी 324 दूसरी संख्या देथी X ठीक है सोल कर लोगे वही ठीक है 9 से काट दो 9 27 9.24 और यह 9 से काट गए 9 तम क्या सी 9 चोख 36 चार से काट दो इसको 4,5,4,8,32 ठीक है 3 बच गए 4,5,6,4,4,5,4 आगा भई अब इसने पूच्छा किया है कि X के अंको का योग क्या होगा यानि कि इसको जोड़ के देख रो हाट और यह 9 और 9 ठारा क्या अबब इसने को गए हो 18 ठीक है समझे माया कैसे क्या सवाल बहुत ही सिंपल सवाल है एक बस यह फोर्मूला याद रखना आपको कुप्पी में उतान लो इस फोर्मूला हो और इस रटलो सवाल देखते है वह यादला चाटा सवाल क्या गया है यदी वेक्ती सांथ जल में पढ़ो सवाल को यदी वेक्ती सांथ जल में 9 किलोमेटर परती गंटा की चाल से नाव चला सकता है उसे धारा के जिसा में 33 किलोमेटर जाने और धारा के विप्री 21 किलोमेटर आने में बराबर समय लगता है देखो वह क्या का इसने की 33 जाने में और 21 वापस आने में समय बराबर गया अब मैंने क्या बता रखा अगर समय बराबर हो अगर समय बराबर हो तो जो दूरी का रेशो है वही दूरी कितनी है 33 और 21 जो दूरी का रेषो है, वही रेषो का होगा, लो यह बात अगर नहीं पता थी कि चीह बात हो जो बेद का रेषो बात होगा, बुक्तलड गांगा, मैं टाइयम इस होगा, समय बड़ाबर है अब देखो यह वाली दूरी क्या थी धारागी दिशा में धारागी दिशा में चालते है Y X प्लस Y ठीक है जैसे काट लेके बार सार 3 से काट तो 3 सते 21 और 11 खेंते 33 अब यह होते है धारागे 8 speed होते है X प्लस Y और धारागे विप्रीथ speed होते है X-Y जाते X है नOW की चाल, Y है धारा की चाल, ठीक, यह बात बैँ पता होंगी, सबते हो अगर यह धारा की जिसा है, और नाव भी इसी जिसा में जानी, तो इस पीड दिख जाती है जुड और फ़ोगे ढरें, जीड जाती है, region dollar यही लगाया अब देखो x plus y 11 x minus y 6 अब तर यहां से x और y कमांड direct निकालना है देखो direct निकालना क्याशे वैसे दो निकालना क्या वोपन नीचे रखे दो equation है निकालना है यहां पर यहां पर x plus y यहां पर x minus y अगर x निकालना तो क्या रहोगे दुन्नों को जोड के भाग देदो दूसे 11 7 18 बटा दो नो नो और y निकालना तो y बराबर क्या रहा देगा दुन्नों को घंटा दे दूसे बाग दे तो 11 में से साथ दे चार बटे में दो पर होगे दू आई बात समझ में ठीक है यह बात समझ आई अब देखो इसने यह हमारा है रेशो से रेशो से आगा अब देखो कोस्चन में क्या रखा इसने कोस्चन में दे रखा कि जो नाओ की चार्ज है सांच जल में नाओ की चार कितनी है नो किलोमेटर परती गंटा और हमारी कितनी आई नो का मान क्या है नो ही है तो इस दो का मान भी क्या होगा दो ही होगा दो किलोमेटर परती गंटा तो धारा की चार्ज की आगी वही दो किलोमेटर परती गंटा तो यह बहुत खुपसु संख्याओं का उसत 65 है यदि अगली चार कर्मिक संख्याओं को सामिल कर ले देखो बहुत बार बता रखा मैंने भी और जहां से आपने पड़ाओं उन्हें भी बता होगा कि अगर है कर्मागत संख्या है कर्मागत संख्या है जैसे यह बस लगातार संख्या है तो उनका उसत इस सफ गान बहुत है बिल्कुल बीच वाली संख्य होती है पीच वाली संख्य ठीक है ये इतनी है पॉटच अगर मैं सम्ख्या ए साथखर दू तो स Cancer thứ ग्षए जर्धा इस की वड़ाई डहारे है तो बीच वाली संख्या कुण सी हो जाएगी ये तो उसत कितना बढ़ गया एक आई वास समझ में मैंने संख्या बढ़ाई दो उसत बढ़ गया एक बस यही लोगी यहां पहला लाना आठ कर्मिक संख्याओं को उसत पैंसट है अगर अगली चार कर्मिक संख्याओं जोड़े वाई मैं संख्याओं बढ़ाऊंगा चार तो उसत कितना बढ़ जाएगा दो उसत कितना बढ़ जाएगा दो पैंसट में दो जोड़ोगे संट क्या गया होई सिस्टी सेवन ठीक है अगर देखो यह समझ में नहीं आगा तो एवरेज की किलास पड़ी है मेरी यूट्यूब पे वो जागे देख लो पहली सहे दूसरी किलास में या पहली में पता नहीं देख ले ना आप कौन सी किलास में पढ़ा रखा सवाल एको आठवा पढ़े हुआ क्या रिन है एक रियाफारी के पास 80 kg चावल है जिसकी कुछ मात्रा में 15% के लाव पर तता 6 मात्रा 5% की देखो ऐसे ही सेम सवाल मैंने इस से पिछले बाले चैट में कराया था ठीक है एक बार और बतादे रहा क्या रियाफारी के पास 80 kg चावल है जिसकी कुछ मात्रा में 15% लाव पर कुछ मात्रा सेस मात्रा 5% की हानी पर बेजता है पूरे लेंदेरियों से अच्छा ये तो कर दो कुछ मात्रा 15% कुछ मात्रा 5% ठीक है और और उसे प्रोफिट कितने का हुआ 12% का लेकिन ये लोस पर है और ये लाव पर है एलिगेशन लाव दो है इनका डिफ्रेंस कितना आजाएगा वही 17 इनका डिफ्रेंस कितना आजाएगा 3 ठीक है इनका डिफ्रेंस आजा 17 इंदका डिफ्रेंस आगया तीन यह किसका रेशो आगया कॉन्टिटी का किसका रेशो आगया वह कितनी है यहां से देखो कितनी आई हमारी 20 कोश्चन में कितनी रहे रखी असी तो 20 कमान असी एक कमान चार मैंसे पूछ क्या रहा है पूरे लेंदर के उसे चावल की कितनी मात्रा 15 पर बेची अलगे तो 17 कमान पुछ रहा 15 पर यह वाली मात्रा बेची तो इस 17 कमान कितना हो जाएगा 17 चुका 18 तो क्या गया बई 18 ठीक है कि ऐलीगेशन लागा सिंपल सबको अपता होगा इसाब से कि सवाल देखोंगे अधला यह बहुत अच्छा सवाल है मेनसुरेशन का स्टीड़ी मेनसुरेशन का एक संगू के बखर परष्ट का चेटपल इतना है बहुत अच्छा सवाल कि यह य यह हो क्या संकु यह क्या रहा कि इसके आधार की त्रिज्या और संकु की उचाही बरबर है यानि कि यह आर है जो यह वाली त्रिज्या और यह उचाही राइट यह दोनों बरबर है यानि कि अगर मैं दोनों को क्या मानदू एक्स और एक्स तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहि तो इसकी उचाई और त्रिज्या दोनों एकसा अगी उसके बाद क्या का इसने संकु का आयतन बताओ संकु का वकरपरष्ट का छेत्रफल संकु के वकरपरष्ट का छेत्रफल दोता है 2πrl क्या होता है पाई आरल क्या देदिया उसने 25 रूट 2πrl कि अगर यह एक से यह भी से तो एल मियो जाएगी एकशलों दो है तो पाई यहांपर क्या यह ड़िए यह फाई ऀस है तो भी क्या दो cirrigy कॉट खेइं हैं हम तेक कर था मार्ण कि कर द Aqui अगए मान किदना ए एक्स का मान मिया एक्स रूट 2 एक्स रूट 2 यह बराबर किसके आगे 25 रूट के अम मेरे भाइ मुझा रूट 2 से रूट 2 गटए तो एक्स स्क्वेर बराबर किसके आगे 25 के X बराबर किसके आगे 5 के यानि कि इसकी त्रीजे जो है R वह आगे 5 और उचा ही H भी आगे 5 अब मेरे से पूछ रहे हैं उसका वोल्यू तो बस फॉर्मूला याद है तो आप करीद होगे वोल्यूम बराबर क्या उता है 1 बटा 3 पाई का मान कहना है रवर 2 है 22 बटा साथ 1 बटा 3 पाई आर स्क्वेर एच क्या उता है वह एक बटा 3 पाई आर स्क्वेर एच एक बटा 3 पाई आर स्क्वेर आर का मान है पाँच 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 इंटु एच अब कट रागा कुछ कुछ नहीं कट रागा किसी से लेसे पॉइंटों में चलिए लगाए दूता है 25 पंजे 125 कुछ भी नहीं कट रागा हम नहीं 125 दूर दूर रहता है option नहीं option भी पास-पास है गुना 22 तो करना ही कुट है तो हम इसे सो मुकरों क्या आप मैं भी कर देता हूं ठीक है कि वह बाइस पंजे 110 की जीरो हांसिल हो एक बाइस दूरी चावाली सब पंतारीस का पांच का हांसिल हो एक सवरी चार्ट और बाइस हीकम बाइस अचार्चा चार्च कितना आगे 2650 बटे में क्या है कि का गजू जिंक का बाइस अचक पांच प्रचपन ठीक है इक है इस दुनी डिया रिस ठीक एक्सोचोविस बहुए है चैसे जुबनी ब्यारीस इक है तिस त्यथे त्रेसट थीं परबीज़विस प्रेस पॉइंट लागागें जीरो डाव गें इसका उपर, एक्सों तीस पॉइंट, फिक चांड में है, थिक है, थोड़ा से याँ पे लाच में कैल्कूलेशन हर्ड से वी बग की कुछ निकल सवाल है, अगला सवाल देखते हैं, के रमेश ने सुरेश की तूलना में 30 परसेंट अधिक निवेश किया सुरेश ने अरूनी की तूलना में 40% कम निवेश किया के जिसने 8000 अज़ाफने निवेश किया था अच्छा रमेश और सुरेश द्वारा निवेश द्रासी के बीच अंतर पूछ रहा है भाई हमार से ठीक है सवाल समधी में आगया हुआ नहीं आया है तो अब देख लो देखो यहां से तिर्कोर क्या गया है सुरेश ने अरुन की तूलना में 40% कम निवेश किया सुरेश ने क्या अरुन की तूलना में 40% कम निवेश किया तो वाइ अरून का पता लग्या सिच्थ सिच्थ 8000 नीवेज किया थीए खेल अरुने के टार नीवेज करता 8000 अब आई बात किसंकी सुरिश की सुरिश नेसे 40% कम नीवेज किया तो सुर्श ने इससे 40% कम 40% गटा दो यानि के बचा 60% तो 60% का माल कितना हो जाएगा भई कितना आगया भई अटालिस सो अब आगया रमेश ने सुरेश की तूलना में 30% अधिक निवेश किया कितना भई 30% अधिक निवेश किया रमेश ने सुरेश की तूलना में 30% अधिक निवेश किया तो यहां से देख लो कितना ज्याद है भई 30% तो इसकी गुना करते हैं तीन अटे 24 दो उपर तीन चुक बारा दो जोदम 144 जीरो कुछ जाद ही कम जागा है तीन चुक बार तेरा चुक अच्छा तीस परसेंट अधिक निवेश किया तो यानिके 130% करा भई 30% जाद है यानिके 130% तो आप देखो तेरा टेक सुचार दस उपर तेरा चुक अधिक निवेश किया एक जिरो चिक पादो बस कितना आगे 6,240 अब क्या बुछ रहे है रम रमेश और सुरेश द्वारा निवेशी पराशियों के बीच अंतर रमेश और सुरेश के बीच अंतर बूछ रहे हैं इसके और इसके बीच के अंतर गठा तो देखो भई लिख लोचे यहीं पर कितना क्या दिमार लागना जीरो चार बारा मैंसे चार एक चो दासो चालिस ठीक है देखो एक पेपर सोल करना मतलब कोस्चन का मैथड़ तो पता ही होना चाहिए सारे कोस्चन हो के आपको मैथड आने आने चाहिए उसके बाद कैलकुलेशन भी फास्ट करने आने चाहिए ऐसा नहीं कि हर चीज को एक को लिख दितके गुना कर रहे है डिरेक्ट गु पढ़ियावाई समय उननिस परसेंट की छूट देता है और ऑनलाइन वॉलेट के बुखतान करने वाले गुरहक को गटे होए मूलेशन पर दो परसेंट अतिरिक्त छूट देता है यदि कोई गुरहक अठाराजार मूल्य का खेल का समय खरीता है और ऑनलाइन वॉलेट के तो उस ग्रहाग को कितनी राशी का भुक्तान करना पुटा है ठीक है कंडिशन बताती उसके बाद भूजरा कितने पैसे देखो एक वैक्तिरिया अठारा जारत का समान करिता तो अठारा अजारत समान करिता उसमें कि 20 परसेंट चुट तो देता है सबको तो 19 परसेंट वाध्यट बच्टा कितना जानि कि 801 परसेंट एक्स्ट्रा सूमीट क्योंकि उसने ऊंलाइन वॉलेट के जरी मुखतान करा तो से 2 परसेंट और चूट मिलेगी यानि कि ये सो में स 돼घ्टा ने तो 98 बटा और प्रांट थी है बस कैल्कालेस्ट नो रोग जा जए 2-0-0-0-0-0-0 यूजा है गया छिया है अब किया है तो गुना ही पहता है। और जास्ता नहीं है कर दो कि आर्टी कम आर्ट ठीक है और आर्ट राट सोला सोला अच्छे एक आर्टी कम आर्ट रेक नौह सोड़ेसर गुना में क्या आजया का हम नौह अब इनकी गुना कर लो करो यह भी नहीं करनो आर्ट की समय करेंगा इसे नीचे दिए टीक है और टी चोंट चेंट अटारीस अच्छेंट अटारीस अच्छेंट चुबं कचार अगांसी लगो पांच और हाट नम बातर और पांच सब्सक्राइब आठ ना बातर दो साथ उपर नोचिक चोवण और साथ चोवण और साथ इकसट नोगन क्यस्सी और चैंसर अट इस टीक है आगे कितना वहीं चार चैंट एक आट साथ चोंदा चुरान वैं आट सो चोंट इस तो भाई कहीं निया रहा क्या वलतिकर देंगा है तो उसक्राइब को कितनी धन्राशी थ्रुवे बुक्तान करना होगा अब विदे हादम आगे शेक किन कोच देख हो भाई एक बार और अटी गम आट नहीं गलति गरीकोछ ऑच्छिए तो यह सुनोगे सब्सक्राइब है क्या गलता हो बैद कि अथाला सो त्यां वेट डिवान कुछ में वल्टी प्राइब करेंगे आड़ी कम आठ अर्टी चोशत और एक पैंसट ठीकर छेंव पर आड़ी कम आठ चाहिए अब गरविश में 98 की नीचे लिए लिए नाइटी एट की टीक है आट अटी चोंसर चैनल पर आट से चालीश अचे चालीश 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 च बावन का दो हाँचे लोग पांच नोचोग चाथ तीस और पांच कितना हो कि तालीस एक चार नोई कम नौर चार तो यह कितना देगा चार चार दो हाट चार दो हाट दो चार अब तो होगा है अगला सवाल चार पक्सी ABCD एक जंडल में चारो और उड़ते हैं बहुत अच्छे जादे उड़ रहे हैं एक 27 मिनट में 30 45 और 60 मिनट में पूरा चक्ता लागता है बहुत ही मतलब रिपीटिड कोश्चन है हर बच्चे पर आपता होगा कुछ नहीं का नौत था इनका LCM लो 47, 30, 45 और 60 इन सबसे बड़ी संक्राव साथ तो साथ के तोड़े से तुबड़े से करके लिख लो जैसे 15 चोपका साथ फिर दूसरी संक्राइब 45 में क्या होता है बही 9, 5, 45 अब देखो 5 तो यहां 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 तीन निया आया हो तक तीन लिख लो उसके बाद 30 30 कैसे बनेगा 15 दू और एक तीन आका 15 की साथ है तो गया सकता है यह LCM आगया इसका है क्या आगया वही LCM किक है अब क्यारा कि यदि वे एक साथ उर्णना सुरू करते है तो कितने गंटे बाद मिलेगी गंटे में पूछ रहा तो इसे मिनिट में था यह साथ साथ सा बाग कर दो 15 चोपका साथ चार से चार गंट गया तीन थी है कितना आगया नो गंटे तो कितने गंटे बाद मिलेगी नो गंटे बाद चिडिया जो है आपस में नो गंटे बाद मिल जाएगी इसमें अगला सवाल है वारह वेक्ति 20 मीटर लंबा गड़्डा आठ दिन में खोथते हैं कि उसकी चोड़ाई और गहराई वाला उसी चोड़ाई और गहराई वाला तीस मिटर गड़्डा छे दिन में खोधने के लिए बहुत आसान एम डिया चला तो सबको पता है कोई यहां कि यहां पर कितने आदमी है बारा आदमी 20 मिटर गड़्डा यानि के कारिये है यह 20 मिटर गड़्डा यानि के कारिये है आठ दिन लगा अब दूसरे में आदमी हमें निकालने दिन कितने चाहिए चैनल और काम है तीस आई बास समझ थे ठीक है बस अब क्या रहना जीरो से 08 तो प्रेज़ तीन दुनी चैनल दो चुक और दो दुनी चार कितना आगे बारा दुनी चोड़्य कितना आगे बारा अगला सवाल देखो भी एक वस्तू 350 में खरीदी गई और 500 रुबे में बेची गए परती सतलाव अच्छा तुमने इस चीज़ ज्यान दी मैं 3-4 खिलास करा चुका इसकी सबसे ज्यादर कोस्चन कहां से आ रहे प्रोफिट लोस वस्तू इतने खरीदी इतने के प्रसेंट प्रोफिट लोस सबसे ज्यादर कोस्चन आदे यहां से एक मस्तू 350 में करीगी गई और 500 रुपे में वेच गए बढ़ती सतलाव इस से आसां सवाल कुछ नहीं हो सकता देड़ सो गला बताओ आ गया साठेटीन सो पी गुना में सो जीरो से जीरो अटकी और रहा पॉइंट पांच त्यापंदरा पांच तेपैंटीस कितना आगया तीन सो बटे साथ साथ चुक 28 बच गे दो 20 सादु नी चोदा बच गेच है और साथ साथ इस पॉइंट आठ चेंट अठीक है आया समझ में वही सवाल पार कुछ समझ में भी आ रहा था रहे बता दियो अगला सवाल बारा बैक्ती 20 मिटर लंबा गड़ा आठ है यह सवाल तो हो चुका यह सवाल हो चुका क्या हो एक सवाल मिस कर दिया को एक परिक्षा में विद्यार्थ्यों को उत्रीन होने के लिए 35 परसेंट अंक लाने अनिवा दिया है सुनीता को 145 अंक मिले और मैं 33 अंक से फैल होगी यह क्या कह रहा है कि 35 परसेंट अंक लाने अनिवा रिया है और एक सुनीता है कोई उसके 145 नंबर आए और वो 23 नंबर से फैल होगी यानिके अगर उसके 145 पलस 23 यानिके 86 168 नंबर आ ज़ते तो वो क्या हो ज़ती भई से पास अंगे पास हों स्दोर्वी अमधोल इसका मतलड़े उसके कि इन नंबर हो एगे यह थ theo कि 35 पर सेंट वाले तो 35 सेंट को पर सेंट कि मतलब थे 3 इस वाल समझ मैं आरे यह तीग है कितना आगया चार्सो असी अगला सवाल देखों कि अगया है सद्रवा सवाल है एक वेक्ति ने पचास अजार की दंडाशी चार परसेंट की बार से एक साला एंड ब्यास दर पर तीन वर्स के लिए उदार दी उसने तुरह तुरह ती एरासी एक अन्य वेक्ति को बड़ा से आना था वाई तो चार परसेंट से तो ली और चै अब देखो एक साल में कितने परसेंट का लाव हो जगा भाई आपे चैसे एक बटा चार प्रियां पर चार दो सही एक बटा चार परती सब्सका बैटरी टाउन होगी क्या हूंदी तुन तुन के सब्सक्राइब अधिक्त रॉल करके तो कि तुन थे नलाव हो उसे बइस निभाद चार और सवाच है कि तने बार बैई दो सही एक बटा 4 परसेंट तो चुक और और एक 9 पर चार परसेंट का लाव कम आधा हर साल तो 50 जारा का निखाल देगा है नो बटा 4 परती सब्सक्राइब कान नो बता चार पर तीशत गुना सो चार से कट जगा पत्चीस बर और पत्चीस पंजी एक्सो पत्चीस टीक है बते में सोगाना था ना यह पुना में सुगूरा थीट भई गल्टियां उपॉट्व दिवाज नो बता चार गुना में सो टीक दो जीनों से दो जीनों आटीकी अविस्सा काट जिसो पर चार से काट्टों के पांचो की त्रीवर कटेंका एक्सो पत्चीस बर एक्सो पर इस बुना में नो नो बजे बजें पर चार अगया कितना आगया गया क्या थे समय में क्या अगया विस्ट हो रहा दो से एक प्टा चार पर्तिसद निकाल देंगे है ठीक अगला समान एक अगया एक निश्ची दन्राची पर साधर्लण भ्याज की समान वाचिक ब्यारश दर्से तीन वर्स बाद प्राक्ट मिस्र दन, कितना है वही, 7400 पिछस्ति है, और आट वर्स बाद प्राक्ट मिस्र दन, इतना है, यह भी आज़ा है, वही सेम समाल पहले भी कर चुक है, ऐसे ही समाल गाया था, फिर आगया, कोई बाद नहीं, देखो माल लो, यहां से शुरुआ गय उसके यहां से कितना, यहां से 8 साल बाद, उसे कितना पैसा मिला, 9960, ठीक, यदि ब्याज की दर पहले से अब बर्स, पहले यहां तक सोल करो, दर तो निकालो, तुब नहीं हो जाए तो साधन ब्याज की दर से उतनी इना से फड़न, जोता है, यहां से निकाला। देखो एक बात बताऊ यहां से यहां तक यहां से यहां तक आने में आय है ऐसे लिखो बई यहां पर तीन साल हो तीसरे साल है और यह क्या है आठ मे Switzerland अग एक बात बताऊ कि उसे यहां से से तीन से आठ यहां sap कितने साल लगे हुए पांच साल पहुझे हैं यहां से आतर पहुझने के लगे पांच साल, पांच साल में कितना पैसा बढ़ी है उसका घट आगे देखोगे, 0 में सा पांच इसा 5 में से यानि कि 15 में सा आठ गए 7एधर बचागा 8, 4, 2, कितना बच चाहिए 2400 के चता है तो, एक साल में कितना यागा बटे में 5 कर दो पान्चों 20, 59, 45 5 मझे 25 एक साल में कितना यज़ू 400 पिक्चानट में एक साल में कितना पैसा आकई 400 अथिक अब देखो...हम या भेत थोड़ता सा यह भलो सिंपल करीव से और देखो साल में 400 पिक्चान वारा तो यहां से यांतर कितने साल लगे तीन साल तो तीन साल में दन कितना आया होगा गुना करेंगे तीन से तीन पंजय पंधना एक उपर तीन दम सत्ताइस और एकटाइस दो पर तीन चुब बार रदो कितना पैसा आया ओगा वगई 1450 तो यानि के मूल्धन कितना रा ओगा अगर इसमें से 1450 अगटा तो देखो 50 तो ऐसे गटिगा दो जीरो कितना था वए मूल्धन 6 आजां और या किया राद ही दरदूगनी कर दिजय को अगर कि दरदूगनी होगी तो ब््याज भी दूगना हो जाएगा तो यानि के पहले जो भी आज मिल एक ता कितना 400- constantly में चार सो पिच्चान में और दूब ना या चार आण में क्या होगा तू प्रफिया नौ संब्धे मिलेगा शाथ साल में कितना पैसा मिल जाएगे गुना में साथ कर देंगे अगला स्वाल लेखेंगे एक वेक्ति ने एद मिश्चित धन्रासी को साधान ब्याज S.I.E. की 5% वार्षी तरपर 2 वर्स के लिए दे को 5% से 2 साल लिए जबकि अन्या वेक्ति ने उतनी धन्रासी उसी अब दी के लिए यह मतलब 2 वर्स के लिए 4% वार्षी चक्रवर्दी पर निवेज किया साधान ब्याज दरपर प्राप्त ब्याज चक्रवर्दी ब्याज पर प्राप्त ब्याज से 184 रुपे अधिक है निवेज की गई रासी बत्रोग इसमें क्या करेंगा कि पहले दोनों कंडीशन से ब्याल निवाल कितना है मलों मौलदन था तख सो रुपे हो और तो पहले वाली कंडीशन से ब्याज कितना जाएगा देख Valley तो 5% दो साल लगे गी है कितना आ जागा 10% और 100 का 10% कितना आ जागा 10 तो पहली कंदिशन से भी आ जागा 10 दूसरे बारी में क्या कहता चार परसेंट लेकिन अब की बार लगे था कितना भी आज मिलेगा वाई कितना भी आज मिलेगा टोटर अब आट पॉइंट एक चीए अब मुझे बता हो यहां से यहां तर ब्याज में कितना आज आ तो आपका और वहीं घटा दो जीरो जीरो ऐसा लागा तो कितना आगा वे चार इधर जाएगा नो में से आट चुरस्टि कॉइंट एक पॉइंट चुरस्ट इक कोस्च्चन में क्या अब एक कमान सो है तो इस सो कमान कितना देया था दस अजार और यही अमार्चा बूच रहता कि मूल दन कितना है ठीक है इस से आसान तरीका नहीं है वह इस सवाल को करनेगा बहुत ही बेस्ट मेतड है और बिल्कुल सिंपल है कोई जादे दिमान नहीं चपाना अगरा सवाल एकको 10 मेरा ही किसी काम को 15 दिन में पूरा कर सकते हैं उसी काम को 15 पोरूस 5 दिन में पूरा कर सकते हैं बहुत अच्छे है यह पांच मेरा होके इस rif years यह कश्यूज करने आनरे मंहिला प्रूस दे दिया बच्चे क्या सुचेंगे इसमें वह वाला सवाल है यह 5 माईला 4 पुरूस इतना प्लान देखा सवाल है वही AB बात सवाल कौन सा है यह AB बात है क्या मालनों यह माईला है यह 10 माईला किसी काम को नहीं भाई यह तो पुरुस वाला ही है कर दस माईलाए वुमेन किसी काम को पंदरा दिन में कर सकते हैं कितने दिन ले रहे हैं पंदरा पुरूस कितने पुरूस हुआ पंदरा पुरूस पंदरा में पांच दिन में कर सकते हैं अब देखों यहां से इनकी efficiency निकाल लो 15 से 15 गटेगा और 5 दोगी प्लस तो यह woman और man की efficiency का ratio कितना आ गया एक और दो दर्चट रजाएगा एक इदर ठीक है कितना आ गया दो और एक अब देखों जैसे जैसे कहना यहां से सोच रो कोई भी एक condition यहां से उठा नहीं बता रखा जैसे ही कोई भी एक उपर से रेड़ो या यह यह वाली या यह वाली मैंने देदी यह वाली वह दस वन वो मेन की efficiency है एक गुटा 15 दिन लगा दी 15 दिन में काम कर दी वही काम किस से करवाना देखों दस मेलाओं ने काम करना शुरूगा और तीन दिन वाल पांच मेलाओं के स्थान पर पॉर सो के काम पर रहा जाएं यानि कि 10 महिला उन्हें 3 दिन तक काम किया, कितने दिन तक, 3 दिन तक, तो 10 महिला उन्हें, 10 महिला, उन्हें के एफिशेंसी एक, और दिन कितने लिए वाई, 3, उसके बाद ही क्या हुआ, उसके बाद ही क्या हुआ, उसके बाद महिला ही रहेगी 5, ठीक है, 5 महिला ही इनके ए पूरूस, पांच क्या है पूरूस, पूरूस की एफिसेंसी 2, ये काम पे लग गए अब, अब पूछ रहा है कितने दिन तक काम करेंगे, कि काम पूरा हो जाए, काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा, ठीक है ये पूछ रहा, समझवाई बात, क्या से किया, 15 दाम 150, 10 थिये 30 इधारा गब, माइनस 30, बराबर, ये कितना आ गए, वही 15, गुना में D, ठीक है, ये गया, 120 तो बरावर 15, 172 है, अब उस ने क्या काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, पूरा काम पूछ रहा पूरा काम कितने दिन हो जाएगा तो पूरा देखो तीन दिन तो पहले लगे लिए यहां बिज़के तीन दिन पहले और आठ दिन यहां पर लगे लगे काम पूर होने में 11 कितना टैन लगेगा ग्यारा दिन अच्छा सवाल था भाई है ठीक है सवाल देखते हैं वहीं 21 कि क्या रहा है पंद्रह जार नहीं यह तो भाई कुछोड़ी कह रहा है एक लाख उन सथ हजार दो सो पच्छास की दन्राशी एवी सीदी में इस परकार बाटी जाती है एक और बी का हिस्सा एक तीन के अरपास में बी और सी का हिस्सा दो पांच के यह तो बहुत आसान सवाब जिए थीक है छोड़े तो आपके तेंख यह स्वाल आ लोग में आसान सवाल एक स्माव यदि कैम्प में भाग ले रहे लड़को और लड़को की ओसत आयू कानुपाद अच्छा संख्या उनकी ओसत संख्या कानुपाद दो दीन है तो सभी पर क्योगियों की ओसत आयू की दनी है तो लड़कों की ओसक आयू 16 लड़कों की तेरा तो लड़कों की है 16 ओसक आयू लड़के कितने है 2 पलस लड़कों की ओसक आयू 13 लड़के कितनी है 3 बटे टोटल वच्छे कितने होगे 5 ठीक है ये समझ माया है और आई यूग आगया लड़कों की आई यूग आगया टोटल में टोटक बच्चे तो यूपर का आगया बच्चों का योग आई यूग बटे में कुल बच्चों की संख्याद आप सबी की पूछरा तो बताई दोगे। 16 जोनी 32 प्लस तेराती नंतारीस बुटे में 5 करोगे। कि तना आगे भई ? 136,7,1,8,5, 5 से बाफ करोगे। 14,7,4,5, 14,7,4,5, कि तना आगे भई ? 14,5 आया समझ सवाल ठीक है एलिगेशन से भी हो सकता है यह सवाल लेकिन ऐसे करना यह अच्छा मेथड है इस सवाल को करने के लिए हर सवाल के बिल्कुल बेस्ट मेथड बता रहा हूं ठीक है यही फोलो करना इन्हीं की प्रैक्टिस करो बहुत ही अच्छा प्रद आएगा सवाल इस गरुल दरा के वहें एक वरग का छेतर फ़ल कितना होगा जिसके विकल्ण की नमभा ही 16 के बहुत का चेतर फल कूच रहा ईंड़ और क्या घरा उसका विकल्ण कितना है 16 अब ये कहीं में व्रुत कि रिण नहीं हो जब इसका भी बताना तो उसकी जोरत क्या है ठीक है ब है अब देखो वर्ग का विकाने क्या होता है वर्ग का विकाना डी बरावर क्या होता है ए रूट को ए एक आई गुजा ठीक है और विकाना देखे जिया तो नहीं आपका तो सीखलों को सोला है यह सोला वो क्या लिए देंगे मां आठ गुना दो ठीक है अब दो का मतलब क्या होता है दो का मतलब रूट दो गुना में रूट दो अब आई-बान समझ मैं अब इस रूट ब्रूट दो से एक रूट दो बचना एंगे असें लूट होता है इउसाँ चेतपल वराबर एस्क्यार तो यानिके आठटी चॉंसट और रूट तो का इस पैर करो कि दो कितना जाएगा वही एक सो अट्थाइस कितना आगे एक सो अट्थाइस सवालाज की किलास का बहुत ही अच्छा खुबसूरत सवाल एक नाव ढारा की दे समय उसी चाल को चलते होगे समान दूरी टेंगान लि 열ीके थिए स्माठी का देखको चारा की 12 kp 30 मिनट में अब कैसे धारा की धिसा में धारा की धिसा में स्पीड ही बताईती है लार है पढ़ा फिल सभाई होती है चाल बरावर क्या होते है थो जया अब चाल बवाल ऊताए है दूरी समगारे बहती बटाई तो यहां पर क्या आगे 24 एक्स प्लस वाई कितना आगया 24 ठीक है अब ऐसे ही निकाल देगे इस 36 को पहले बदलो गंटे में 36 बटा 6 चंग 36 दाई 60 ठीक है और देखो डारे विप्रीट यानिके एक्स माइनस वाई बराबर क्या होगा दूरी तो वही चली 12 किलोमेटरी उसी चाल से चलते वे समान दूरी 36 मिनट लगाई यानिके 6 और 10 उपरा जाएगा 6 दूरी 12 दूरी 20 एक्स माइनस वाई कितना आगया 20 एक बात अभी समझाएगी सी एंडी रूर कंपोनेंट डिविडेंट एक्स निकालना तो क्या अगरों कि दुन्नों को जोड़के अद्द कर दो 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 निकालना तो दुन्नों को घटागे अद्द कर द तो आज की किलास समाब तो यहीं पर 25 सवाल करते हैं आज थोड़ा स्पीड से हुआ क्योंकि कोश्चन वगएरा सब कुछ पहले ही लगा रखा ठीक है तो बहुत मेनस से पढ़ाया जाना और अच्छा पढ़ाया जाना है अगर किलास अच्छी लग रही हो तो इसको सेयर कर ल यह जितने भी सैट तरा रहों यह जरूर देखो बहुत फाइदा मिलेगा बहुत ठीक है आज के लिए इतना ही जैन धन्यवाद